हम इधर से निकलते हैं। अस्सलाम दोस्तों, वेलकम आपका jinnat ki basti में। मैं आपका दोस्त, आपका खादम Rao Shamas Ali। उम्मीद करता हूँ मेरे सब बहन भाई ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। और दोस्तों दोबारा वीडियो बनाने के लिए हम आ चुके हैं, क्योंकि जितनी लोग हमें रिक्वेस्ट करते हैं लोकेशन की, तो इसलिए हमें बार बार जाना पड़ता है। और काफ़ी दोस्तों को हमें जो लोकेशनें दोबारा दिखानी पड़ती हैं, क्योंकि कुछ दोस्त इंटरेस्टेड होते हैं, क्योंकि इन लोगों को एक जो लोकेशन है जो बड़ी सुनसान सी देखने वाली मिलती है, क्योंकि ये इन पे इंटरेस्टेड होते हैं और हॉरर लोकेशन के शौकीन होते हैं। तो अभी हम इस लोकेशन पे काम करेंगे। तो मेरे साथ मेरे काफ़ी दोस्त भी हैं, वो सभी यूट्यूबर ही हैं, लेकिन वो पीछे जो अपना दूसरी साइड पे काम कर रहे हैं और मैं इस साइड पे निकला हूँ, बिल्कुल अकेला हूँ, वो मुझसे थोड़ा सा दूर ही हैं। तो अभी जो हमारा जो साथ में विज़िट था सभी के साथ में, तो मैंने जो रात का वक्त टाइम हो चुका काफ़ी, तो इसलिए वीडियो कैप्चर करनी शुरू कर दी। और कुछ अजीब से देखने को मामलात मिले इस जगह पे कि हम इस जगह पे वीडियो बना चुके हैं, ये कोई पहली मर्तबा नहीं हम इधर आए, काफ़ी बार इधर आके वीडियो कैप्चर कर चुके हैं। लेकिन जब भी आते हैं तो कोई अजीब सी इधर कैफियत और अजीब सी एक्टिविटी एक्टिविटी होती है कि ऐसे लगता है कि जैसे हमारे आसपास कोई एक चीज़ नहीं, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हमारे आसपास फिर रही हों। तो कभी-कभी तो ऐसे लगता है कि वो हमारे पास ही खड़ी हैं, बिल्कुल हमें देख रही हैं। तो अभी जो हम एक जगह के जगह पे इकट्ठे हुए थे, तो मैंने इस जगह को जो मतलब कि इस जगह पे महसूस किया, ये आप देखें कि अजीब सी जगह बनी हुई है। इधर ख़तरनाक जानवर भी है, आप लोगों को बताता चलूँ, ये उनके घर बने हुए हैं मट्टी के। तो मुझे ऐसे महसूस हुआ कि ये जो झाड़ियाँ हैं इनके अंदर जैसे कोई चीज़ फिर रही है बार बार और हमार हमें देख रही है। तो इसलिए मैं इस जगह की वीडियो दोबारा कैप्चर कर रहा हूँ। और कुछ दोस्तों की फरमाइश भी होती है कि दोबारा वीडियो इस जगह पे कैप्चर की जाए।
तो जैसे हमें नई लोकेशनें भी मिलती हैं, सब्सक्राइबर हमें बताते हैं, तो हम नई लोकेशनें पे भी काम करते हैं। तो अभी दोस्तों हम इन्वेस्टिगेशन ये कर रहे हैं इस जगह की कि इस जगह को क्लियर आज तक नहीं किया गया। कोई भी बुज़ुर्ग या पीर या जो भी इधर आता है ना, वो घबरा कर इधर से निकल जाता है, क्योंकि वो कहता है कि एक चीज़ हो तो वो कवर करे इस जगह को। कहता है इधर एक नहीं है, पता नहीं क्या क्या चीज़ें हैं कि बाहर बाहर वो दोबारा दोबारा फिर निकल आती हैं, तो कहता है कि मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए हम दोबारा इस जगह पे आए हैं कि ये जो हिस्सा है, जिस हिस्से पे मैं आ, आ गया हूँ, क्योंकि इस जगह पे मलबा भी पड़ा हुआ है और इस जगह पे ये झाड़ियाँ वगैरह भी लगी हुई हैं। तो इधर पहले कोई पुराने घर होते थे। आप लोगों को थोड़ा सा आगे जाकर दिखाता हूँ। ये आप देखें कि पहले भी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि काफ़ी ज़्यादा इस जगह पे जो घर होते थे। ये देखें, तो इस जगह पे कुछ ना कुछ होता ही रहता है, चाहे दिन का टाइम हो चाहे रात का टाइम हो, इधर कुछ ना कुछ जो अजीब सी हरकतें होती रहती हैं। तो पिछली दफ़ा मैं इस जगह पे खड़ा, जो इधर मट्टी का काफ़ी बड़ा टिब्बा था, ये जो जगह आप देख रहे हैं, तो इस जगह पे खड़ा मैं वीडियो कैप्चर कर रहा था, तो मुझे अचानक से लगा कि मेरे कंधे पे किसी ने हाथ रखा है। मैं काफ़ी ज़्यादा डर गया। जो मेरी टीम के लड़के थे मेरे से दूर थे थोड़े से, लेकिन जब मैंने घबरा कर पीछे की तरफ देखा तो कुछ भी नहीं था। कहने का मतलब ये है कि वो चीज़ें अब हमें जो दिखाई भी देने लग गई हैं, कभी-कभी दिखाई दे देती है हमें, और हमारे बिल्कुल आसपास जो रहने लगी हैं वो। हमने काफ़ी दफ़ा उनसे बात करने की कोशिश की है। वो अभी भी देखें, वो नीचे की तरफ एक रोशनी सी है नीचे, वो सामने आप देख सकते हैं वाइट कलर की है, कुछ भी नहीं, सिर्फ रोशनी है, और ये नहीं पता ये कहाँ से आ रही है। खैर जो बात मैं आप लोगों को बता रहा था, मुझे पता है कि वो चीज़ें इधर ही मौजूद है अभी भी। कि बात ये बता रहा था कि वो चीज़ें से हमने बात करने की कोशिश की है, लेकिन वो खामोश है, उनसे बात नहीं करती। तो कुछ चीज़ें जो हमने इधर ऐसी देखी हैं कि वो काफ़ी जो खूंखार है कि जैसे ही हम इधर कदम रखते हैं तो हमें जो वो डराने की कोशिश करती हैं, इधर से भगाने की कोशिश करती हैं।
तो आज हम जो इस हिस्से में ये देखने आए हैं कि ये वाला जो हिस्सा है इस जगह पे जो हमें बताया गया है इस जगह पे कि मसले कि जो मेन मसला था हमें पहले नहीं पता था, काफ़ी महीनों से हम इधर आ रहे हैं तो हमें पहले नहीं बताया गया था कि इस जगह पे क्या, कभी कोई क्या बताता था, कभी कोई क्या बताता था। तो लेकिन अब हमें पता चला कि इस जगह पे असल में कौन कौन रहता था और क्या मामला थे इस जगह के। तो अभी ये जो आप लोगों को बात बता रहा हूँ, तकरीबन तकरीबन पाकिस्तान और हिंदुस्तान बनने के पहले से ये जब सभी इकट्ठे होते थे इस जगह पे, जैसे कि सिख, मुस्लिम, हिंदू, क्रिश्चियन और जो भी कौमें हैं, जो भी मज़हब है, सभी इकट्ठे थे। उस वक्त के आप लोगों को बात बता रहा हूँ कि जो इधर कोई बुज़ुर्ग था उन्होंने बताया हमें कि जिनके इल्म में ये बातें थी, जिन्होंने ये देखा है सब कुछ, वो कहते कि ये सभी इकट्ठे थे इसी जगह पे, सिख, मुस्लिम और हिंदू जो भी मज़हब वाले थे। दोस्तों मैं आप लोगों से बात कर रहा था, मुझे ऐसा लगा मेरे पीछे पीछे कोई चल रहा है, लेकिन मैंने पीछे देखा कुछ भी नहीं था। तो मैं आप लोगों को बात बता रहा था कि ये उसका कहना ये है कि इस जगह पे जो जब उनकी आपस में कुछ लड़ाइयाँ झगड़े हुए थे, जब इकट्ठे रहते थे तो वो एक दूसरे को काट कर फेंक देते थे। कोई मुस्लिम हो गया या हिंदू हो गया या सिख हो गया, जो भी था कि उनके अंदर जो झगड़ा वगैरह हुआ, तो कुछ मुस्लिम थे, कुछ हिंदू थे, कुछ सिख थे, ऐसे मसले के रहते थे लोग। तो उसके बाद जो ये जगह को मसले के बंद कर दिया गया, काफ़ी अरसा, काफ़ी साल ये बंद रही है। अभी भी ये देख ही रहे हैं कि जगह मसले के वीरान ही है, इधर इतना आता जाता कोई भी नहीं है। तो पता चला कि उनका जो अब भी वो चीज़ें हैं ना, जो भी इकट्ठे हुए या जो भी मामला थे इधर, वो लोगों को कभी सुनाई देते तो कभी दिखाई देते हैं। जब लोग आसपास फसलों में आते हैं अपना काम करने के लिए, तो पहले हमें कुछ और ही बताया गया था, लेकिन हकीकत एक दो बुज़ुर्गों से हमने पता की तो उन्होंने बताया कि इस जगह पे असल में मामलात यही थे। तो तब से ये जगह बंद पड़ी थी, तो इसलिए ये सभी इस जगह पे आपको काफ़ी ज़्यादा जो एक्टिविटी, जो मामलात नज़र आते हैं आप लोगों को।
तो ऐसे लगते हैं कि वो उनका कहना है कि आप लोग, हमें भी उन लोगों ने रोका कि आप इधर कम ही जाया करें। तो हम आए तो हैं, लेकिन ये झाड़ियों के अंदर कोई चीज़ है जैसे हम उनसे पूछने की कोशिश करते हैं हर बार ये, लेकिन ये बात नहीं है कि हम डरते नहीं, हम भी डरते ही हैं, क्योंकि काफ़ी जो ख़तरनाक चीज़ें होती हैं ये कभी कोई नुकसान नहीं पहुंचाती तो कभी कभी कोई नुकसान बहुत ज़्यादा पहुंचाती है हमें। तो ये नहीं कि हमें डर नहीं लगता, अभी हम भी इंसान हैं तो इसलिए जो हमें भी डर लगता है। तो अभी ये देख सकते हैं कि मैं इस जगह पे खड़ा हूँ, तो दो से तीन दफ़ा जो मुझे ऐसे महसूस हुआ कि जैसे पीछे से कोई आवाज़ें लगा रहा है मुझे, और एक दफ़ा तो ऐसे महसूस हुआ कि जिस किसी ने मेरे जो कंधे पे हाथ रखा पीछे मेरे। और ये जो झाड़ियाँ मैं आप लोगों को बार बार कैमरा घुमा घुमा कर दिखा रहा हूँ, इस जगह से कुछ आवाज़ें भी आ रही हैं किसी के चलने की। तो बुज़ुर्गों ने बताया था कि ये मामला आता है तो इसलिए ये चीज़ें इन लोगों को नज़र आती हैं। और वो कहते हैं कि कई एक दो नहीं है, काफ़ी ज़्यादा है। तो इधर पहले जब मसलन के जादू टूने भी किए जाते थे काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि उस वक्त जादू टूने का बहुत ज़्यादा दौर था। उल्टे सीधे चिल्ले और जादू किए जाते थे इसी जगह पे। तो ये जो इलाका है, जिस इलाके में मैं अभी फिर रहा हूँ, ये उनका इलाका था जादू चिल्ले वाला का। तो इसलिए इस जगह पे कुछ ऐसे बुरे भी हैं कि जो लोगों को परेशान करते हैं, तंग करते हैं, क्योंकि ये वो लोग थे जादूगर के लोगों से पैसे लेकर उनके कुछ बुरे कामों के लिए मदद करते थे, जादू के लिए, जादू करके। तो ये जो मलबा मैंने आप लोगों को दिखाया था पहले, वो उसी जगह का था, उसी जगह पे उनके मकान होते थे। उसके बाद इस जगह पे जो और कोई मकान बन गए वो भी तोड़ दिए गए इसी हवाले से, क्योंकि उनको कुछ अजीब अजीब सी चीज़ें नज़र आती थी इस जगह पे। वो आप देख सकते हैं कि वो सामने की तरफ, बिल्कुल सामने की तरफ।
कौन है भाई? कौन है? वो देखे, वो देखे, कोई चीज़ भाग कर गई है। कोई चीज़ इधर से उधर भाग कर गई है। जैसे मैंने आवाज़ लगाई कि कौन है, वो बिल्कुल सामने कोई आदमी जैसा खड़ा हुआ है। तो अभी हम आगे की तरफ चलते हैं। अल्लाह अकबर, कौन है यार? इस जगह से कुछ अजीब अजीब सी आवाज़ें। और ये आप देखें कि मुझे कुछ अजीब सी जो कैफियत महसूस हो रही है जगह पे, और खौफ सा भी आ रहा है, क्योंकि मैं जैसे उनका नाम लेता हूँ वो मेरे आसपास से गुज़रते हैं। और क्योंकि इनका नाम कम ही लेना चाहिए, बड़े बुज़ुर्गों ने हमें बताया है कि इनका नाम नहीं लेना चाहिए, तो इसलिए मैं इनका नाम नहीं ले रहा, ऐसे ही आप लोगों को बता रहा हूँ।
ये चीज़ें ऐसी होती है जितना आप इन लोगों को नाम लेंगे उतना ही ज़्यादा ये आप लोगों को परेशान करेंगी। तो अभी हम आगे चलते हैं क्योंकि काफ़ी टाइम हो चुका रात का। तो ये घना जंगल शुरू हो गया, ये और इलाका शुरू हो गया। उसी अस्तगफिरुल्लाह, ये आप देखें, ये देखें, ये कुछ भी नहीं हिल रहा और ये ज़्यादा। इस बात को तो आप समझ ही गए होंगे। और इधर काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक जानवर और सांप, बिच्छू और बाहर की ज़्यादा चीज़ें इधर पाई जाती हैं क्योंकि ये उनका घर है। तो ये आप देखें कि इधर कोई चीज़ें तो हैं महसूस हो रही हैं, वो हम अपनी मौजूदगी का हमें बता रही हैं। असल में मामला जो पहले हम इधर करते देखे थे या दिखाए थे आप लोगों को, हमें पता नहीं चलता था कि ये चीज़ें क्या हैं और क्या चाहती हैं, क्या कहाँ से आई हैं। उस दिन मैं इस जगह पे वीडियो कैप्चर कर रहा था, बिल्कुल इसी जगह पे सांप था जिस जगह पे आप लोगों को अभी दिखा रहा हूँ। और इस जगह पे और ही कुछ ज़्यादा एक्टिविटी है ये इस जंगल के अंदर।
और ये वो साथ में ही स्विमिंग पूल आ गया, जिसकी मैं आप लोगों को पहले भी वीडियो कैप्चर करके दिखा चुका हूँ। और ये काफ़ी बड़ी लोकेशन है, छोटी सी लोकेशन नहीं है। ये आप देखें, अभी भी इनसे अजीब अजीब सी आवाज़ें। अभी हम दूसरी साइड पे चलते हैं। इस जगह पे दरख्त था, वो भी इन लोगों ने काट दिया, गिरा दिया उस दरख्त को। और ये आप आवाज़ सुने, कैसी अजीब सी आवाज़ निकल रही है इस जगह से। ये आप आवाज़ सुन सकते हैं, कैसी बेल जैसी आवाज़ है ये। और इस जगह पे बताया जाता है कि इस जगह पे एक औरत नज़र आती है लोगों को। इसी जगह पे सफ़ेद से उसके कपड़े होते हैं और बड़े बड़े उसके सर के बाल, जो उसका चेहरा कभी किसी ने आज तक नहीं देखा इधर। ये जो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, ये इसी जगह पे।
और ये बिल्कुल साथ में फसलें, ये आप देख सकते हैं। ये वो वो एरिया है जिस जगह पे औरत दिखाई देती है। इस एरिया के अंदर है वो। अभी भी उसकी मौजूदगी हम महसूस कर सकते हैं। अल्लाह अकबर। तो दोस्तों अभी आप लोगों से जो हम इजाज़त लेंगे। अस्तगफिरुल्लाह, ये आप देख सकते हैं कि इस एरिया का हम बता रहे थे आप लोगों को, लेकिन ये चीज़ बिल्कुल कौन हो? अस्तगफिरुल्लाह, हम इधर से निकलते हैं।